राजधानी रैकूर में गुरुवार को पहला दीन दिवसी छतितिजगर्ण हरित सम्मेलन का शुभारम किया गया, जिसका उत्देश पर्यावरनी स्थिर्ता को बढ़ावा देना और विकास प्रक्रिया में लोग परंपराओं को शामिल करना है। तीन से पांच अक्टूबर तक चलने वाले इस चतितिजगर्ण हरित सम्मेलन का उधाटन मुख्यमंत्री विष्ण देव साय ने गुरुवार को किया, वही इस खायकराम में वन मंत्री केदार का श्यप मुख्य अतिति के रूप में मौजुद रहे। चतितिगर्ण वन एवं जलवाई परिवर्तर में भाग द्वारा आयोजित इस तीन दिवसी हरित सम्मेलन में वनों और सम्मदायों के बीच संबन भारती वानिकी और पारिस्थिति की तंत्र सेवाओं पर चर्चा की जाएगी। के लिए बड़ा सुभा का विसे है कि पहली बार ये तीन दिवसी चतिगर्ण हरित सिखर सम्मेलन कायोजन हो रहा है और इसमें पूरे देश के विभिन जगों से विसे विसे सग्याये हैं और ये सम्मेलन तीन दिनों तक चलने वाला है सबका यहां पर मार्दर्शन मिलेग और निश्चित रूप से पर्यावरन सरक्षन की दिशा में हम लोग अच्छा कम काम कर पाएंगे हाँ एक बैठक मानने केंदरे ग्री मंत्री से अमित साजी रखे हैं साथ तारीक को और हम उसमें सामिल होने के लिए दिल्ली जाएंगे